अजह diff से पेड़ने सब्सक्राइब एक ऊंची किपलाष आ हलो दोस्तों क्या से चले बच्छों कैसे हैं अप अ सब कुछ तो ठीक है सरहां जी सर हम बिल्गुल ठीक है पिछली क्लास में जो बातें समझाए थी समझ में आया था सर हाँ जी बहुत आराम से समझ में आया था कुछ बड़ी बात आपने की ही नहीं थी आपनों तो एक format दिखा दिया था उस format में आपने कहा था कि profit का distribution कैसे होगा हाँ बच्चे वही काम किया था वह देखो वही format मैंने आपके सामने रखा हुआ है कोई नया चीज तो है नहीं वही आपका appropriation account जिसमें profit का यहां पर division होगा सर आज बताओ आज हम क्या करेंगे आज बच्चे मुझे आपके साथ बहुत सारी बाते करनी हैं बहुत जगड़े करने हैं बहुत जगड़े इतने जगड़े इतने जगड़े कि मैं क्या बता हूँ और मुझे बता है कि आप आप बिल्कुल उतारू हो किसा जगड़े मैं भी करने को तियार हूँ हाँ बचे लेकिन हम और आप हाथ से जगड़े नहीं करेंगे हमें क्या करना concept से जगड़ा करना है मैं जहाँ पर आपका concept सही है वहाँ पर ठीक बोलूँगा जहाँ पर आपका concept गलत या भी कुछ नहीं जानते मैं उसको सुधारूँगा उसको सही करूँगा उसको और आगे करेंगे continue करेंगे जब बोलो sorry जब बोलो लिखना तो आपको लिखना शुरूर कर देना है जब बोलो रुख जा तो आपको रुख जा ना ठीक है ना सर हाँ जी सर लो मैं फिर आपको मैं आज आगे बढ़ाता हूं यह format जो अभी मिटा रहा हूं यह तो already आपके पास हैं ही य यह कोई नई बात हो रहे हैं यह तो आपको already बता है मैं आज क्लास को आगे बढ़ाता हूं बच्छे आगे बढ़ाता हूं दोगों आज हमें क्या करना है कि मैं यहां पर लिखूंगा यहां पर लिखेंगे discussion of लिखे मेरे साथ discussion discussion of some typical concept typical कह दो या कह दो important important concept का मैं आपके साथ यहां पर discussion करूँगा बात समझ में आ रही है सर हाँ जी तो सर कौन से इसी बाते होगी आएए मैं आपको समझाओ मेरे पास समझाने के दो तरीके या तो मैं आपको रटा दो या फिर आपको समझा दो मैं रटने रटाने विश्रॉस नहीं करता बच्चे मैं समझाने विश्रॉस करता हूँ तो आएए मैं आपको समझाने के लिए आया हूँ मैं कुछ यहां पर दिखाता हूँ आप मेरे साथ लिखे लोगों यह रहा आपका profit and loss account यह रहा आपका profit and loss account profit and loss account यह आप एक बनाएंगे मेरे साथ बिल्कुल छोड़ा सा कोई बड़ा नहीं आप एक काम करो अच्छा आप कोशिश करना कि एक ही पेज पर बनाना है मतलब आप इसको फ्रेश पेज ले रहें बच्छे और आपका जो फ्रेश पेज है उसका जो आधा पेज होगा आधा पेज आप वहाँ पर क्या करेंगे profit and loss account बनाएंगे सर आपने पिछली क्लास में कहा था कि profit loss account तो हमारे syllabus में ही नहीं वो तो हमने 11 क्लास में पढ़ लिया बच्छे हमने पढ़ लिया सर फिर क्यों करा रहे हैं हाँ बच्छे हाँ आप बिल्कुल सही बोल दो आपने profit loss account पिछले साल पढ़ लिया 11 क्लास में उसका discussion नहीं अगर आप चिंता ना करो लेकिन मुझे कुछ समझाना है मैंने कहा था ना मुझे कुछ समझाना है तो यह रहाँ आपका profit loss account और एक मैं आपके लिए बना रहा हूं यहाँ पे profit and loss ये तो आपको पढ़ना है ना सर ह हाँ सर ये तो मैं पढ़ना है तो ये हमने क्या-क्या प्रोफिट एन लोस एप्रोपिसने एकाउंट हमने आपके लिए बनाया मेरी हें थोड़ी गंदी है आपको पता चल चुका होगा लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा साफ साफ लिखने के लिए पूरी कोशिश करूंगा आप प्लेज मुझ में हसना नहीं कि सर आप कितने गंदा लिखते हो क्या करूँ बच्चे मैंने बच्पन में ध्यानी ने दिया हैं डेटिंग उपर में पापा ममा सर बोलते थे कि आप ड्रोइंग करो ड्रोइंग मुझे आता है नहीं था मैं क्या क करूं जब एक्जाम में आता था कि लड़का बनाओ जी लड़का तो देखो मैं लड़का कैसे बनाता था यह लिखता था बी ओ वाई बॉइफर क्या होता है सर लड़का होता है तो देखो मैं क्या कर देता था यह मैंने ऐसे मिला दिया यह मैंने ऐसे मिला दिया यह मैंने हैं जब इस तरीक इस लड़का बनाऊंगा तो लड़के लड़किया तो आपके जैसे होते हैं बढ़ मुझे आता है नहीं बनाने के लिए अच्छा सर चलो चोड़ो कोई बात है लेकिसा आपकी कराकारी अच्छी है आपने वह इस लड़का बना दिया लेकिन छोड़ो ना इससे क्या होगा जबर बताओ इससे हैंडाटिंग ठीक हो जाएगी चलो में मुद्द्धे बर आता हूं और यह रहा हमारा प्रॉफित लॉस आपने अपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था कि profit loss account में आपके expensive income आते हैं एक साल में business में जो भी आप expense करते हो, income करते हो, उसकी यहाँ recording होती है लेकिन जो profit आपने यहाँ से निकाला, यह जो आपने profit निकाला, लिख रहा हूँ मैं net profit, यह जो profit हमने निकाला है जी, यह profit हम यहाँ लेकर आते हैं, by net profit, हम यहाँ profit लेकर आते हैं और फिर इस profit का हम क्या करते हैं, appropriation, division करते हैं, आपको याद होगा मैंने appropriation का मतलब क्या बताया था कि profit का amount, जो profit firm ने कमाया है, वो profit partners के बीच में distribute करना, partnership में दो या दो से ज़्यादा partner होते हैं वहाँ profit को हमें उनके बीच में divide करना होता है, तो profit का distribution कैसे होगा, वो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे मैं आपको सिखाऊँगा बात समझवारी है, सर हाँ, तो आओ जरा, पहले मैं आपको बताओ, कुछ यहाँ पे note लिखाऊँगा, आप एक काम करना जो profit loss account बनाया और जो appropriation account अपने बनाया है इसके नीचे, मेरे बास जगा नहीं है बच्चे मैं यहाँ लिखूँगा, लेकिन आप इसके नीचे एक note लिखे, लिखे मेरे साथ यहाँ पे note number one, note number one, लिखेंगे लिखेना in profit and loss account, लिखे मेरे साथ यहाँ पे in profit and loss account, in profit and loss account, comma, all expenses, all expenses and income, income are, are shown in profit and loss account, all expenses and income are shown to calculate, to calculate net profit, net profit earned during the year, earned during the year, बात समझ में आ रही है, सर हाँ, यह तो हमने 11 एक लास में पढ़ा हुआ है, कि जो भी आपने profit कमाया है, उस profit को पता करने के लिए आप यहाँ पे अपने income को दिखाते हैं, आप यहाँ पे expense को दिखाते हैं, income and expense, profit निकल जाता है, हाँ बच्छे, लिखो यहाँ पे note number 2, इन profit and loss, in profit and loss, appropriation account, in profit and loss, appropriation account, we debit, we debit, debit का मतला होता है, इस पार लिखना आपका, V debit, all payment, या V debit, appropriation, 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 oblique distribution, appropriation के दो या के दो distribution, distribution of profit, of profit, कौन सो profit जे, तो of net profit, जो profit निकल के आया है, of net profit, among partners, among partners, among partners, पर बच्छे, in profit, loss, appropriation account, V debit, appropriation, या फिर distribution of profit, among the partners, profit को पार्टनर्स को विच्पर इस्ट्रिबूट करना, लिसक्पर इसियर अद्धा ऑश्द्रिबूट्द्रिबूटDon्र्ट निफ्ट्रिवक्परीचka, तो निफ्ट्रिजक्छ्श्ट्श्ट्रिए, झाप्रिफ पार्टनर्सक्छ्ट्ऽ्न्छ्ट्ट्ट्रूट् for providing capital and for rendering services to the firm. to the firm. आप मेरी बात को समझो. आप मेरी बात को समझो. मैंने का distribution of profit to partners are made for providing capital. अब प्रोफिट हम partners को क्यों देते हैं? क्यों profit partners में dispute करते हैं? क्योंकि उन्होंने capital दिया है, capital. बिजनेस में उन्होंने पैसे लगाएं और बिजनेस में अगर आपने कोई पैसा लगाया है, तो उस पैसे पे आपको interest मिलेगा ना बच्चे, मिलेगा ना? सर, हाँ, interest तो मिलेगा. तो आपने पैसे कहा कि profit का distribution इसलिए करते हैं क्योंकि partners ने capital दिया और capital बहुं इंट्रेस देते हैं, यहीं नहीं. For rendering services to the firm, वो अपने services भी render करते हैं firm को. अब दोखो न, वो एक employee को मैंने कहा था कि आप अपने अपने partners को salary pay करते हो, आप partners को commission pay करते हो, आप profit में से उनको share देते हो, क्यों देते हो, क्यों देते हो, क्यों वो काम कर रहे हैं business के लिए, अगर वो business के लिए काम करेंगे, तो उनको हमें salary देना ही पड़ेगा, उनको commission देना ही पड़ेगा, profit उनको देना ही पड़ेगा, त बज़ क्यों काम करेगा तो आपने क्या क्या जो उनका capital है उस पर इंट्रेस्ट में करना बच्चे या फिर उन्होंने render करनी है जो काम उन्होंने करना बिजनेस में किसने partner ने बार-बार कर रहा हूं partner ने partner की बात किया था उसके बदल में क्या करते हैं जो profit का distribution करते हैं लिखो मेरे साथ यहाँ पर एक example एक example और मैं example जब लिखूँगा न तो उसका जो नाम लिखूँगा आपको मुझे बताना कि वो नाम यहाँ जाएगा profit loss में की appropriation account वे बात समझ मारिये सर हाँ जी लिखी जड़ा example आपका state following following items following items will be will be recorded will be recorded in profit loss account in profit and loss account और या फिर profit and loss appropriation account आपको बताना है कि जो चीजे मैं बोलने वाला हूं जो नाम लिखने वाला हूं आपके मुताबिक वो नाम profit loss account में जाएगा कि appropriation account में जाएगा और रटना नहीं बचे मुझे पता है कि आप सब को जान तो बस मुझे बता देना यहां लिखो आप जड़ा नंबर बन पहला या एक और दो आप ए मैं कहता हूं जड़ा बताओ अगर कोशन कहता है कि आपने यहां पर सब्सक्राइब क्या लिखो जड़ा बताओ पहला नाम आपका मालो हमने electricity charge pay किया electricity charges आप बताओ electricity charge pay करना यह profit loss account में आएगा सरी electricity तो हमारा expense होता है और expense कहां record करेंगा profit loss account में तो ठीक है मैं काम करता हूं यह लिख देता हूं एक नाम के साथ कि जो नाम आपने यहां पर लिखा है वह electricity charge आपका यहां पर जाएगा आपको याद होगा आपने आधा पे जग charges जो आपके होंगे electricity charges वो कहां जाएंगे आपके profit and loss account में बात सुम्यवारी सर हां क्योंकि यह expense है अच्छा मैं अगरा नाम पूछता हूं जड़ा देखता हूं क्या बता बाते हैं मुझे बताओ जड़ा अगर मैं कहता हूं advertisement advertisement आप बताओ जो advertisement आपने कराया वो कहां जाएगा आप बताओ advertisement क्या partners को दिया जा रहा या फिर expense record होगा सर आपको क्या हो गया यह कौन से सवाल पुछ रहा हो यह तो मैं पता सर expense होता है और जो advertisement है वो भी कहां जाएगा profit loss account में तो यह लो मैं आप भी की बात मानता हूं कि जो मैंने advertisement आप से पूछा उसको भी क्या बोला आपने यह भी expense है और expense कहां जाएगा profit loss account में बात समझे मारी है सरहां जी अच्छा अच्छा ठीक है मैं तिसरा स्वाल पुछता हूं तिस capital पर अगर मैं interest भी कर रहा हूं तो कहां जाएगा सर interest on capital वो तो appropriate account में जाएगा सर कि सरी यह तो appropriate account में जाएगा क्यों अभी तो लिखा था profit का जो distribution अधा partner को क्यों होता है जी उनका जो capital है उस पे उसके चलते मिलता है तो capital हम क्या प्रेकरते interest अरी capital पें interest वे करते हैं है तो जो इंटमला है और partner को क्यों मिलना है आपका क्योंकि उनके capital को उपर मिवंगा बचते यह जाए यह अगर यह पांतनर को दिया जा रहा है और उनके capital के बदले में या उनके मेहनत के बदले में तो ही अपर प्रप्रिश्णिक आउन में जाएगा सर हां तो interest on capital partners के capital मिलता है इसलिए आप क्या करोगे जो point number C लिखा वो solution चला गया यहां पर आपका interest on capital interest on capital जो आपका होगा वो यहां चला जाएगा बात समझवारी सर हां जी सर यह निकल के आएगा अच्छा मैं अगला स्वाल पुछता हूँ number D जड़ा बताना number D अगर कहता है कि मान लो हमने commission pay किया अगर कहता है कि हमने commission pay किया और commission pay किया जी to manager manager को commission pay किया बच्छे एक और लिखता हूँ number E साथ इसाथ कहए कि commission हमने pay किया कहता कि हमने commission pay किया लेकिन commission pay किया आपने partner को आपने commission pay किया partner को आप मुझे बताओ कि जो commission हमने manager को pay किया वो commission आपका profit loss account में आएगा कि appropriation account में आएगा जला बताओं सर ये क्या पूछ दिया आपने क्यों क्या हुआ अरे आप मुझे बताओ manager क्या partner होते हैं बच्छे manager partner होते हैं कि employee होते हैं सर वो तो employee होते हैं वो तो employee होते हैं तो फिर सोच क्यों रहे हो अरे सोचना क्या है employee को जो भी कुछ हम पे करें वो तो हमारा expense है वो तो expense है आप बच्पन से पढ़ते हैं रहे salary पे करना commission पे करना wages पे करना rent पे करना सब कहां जाता profit loss account में क्यों सोच रहे हो आप क्यों तो आप दोखो commission जो पे किया manager को हमारा क्या बोला जागा expense कहा जागा वो यहां record किया जागा बच्चे तो मैं लिख देता हूं C में कि हमने जो commission पे किया है हमने जो commission पे किया है वो commission to manager जो हमने manager को commission pay किया है वो कहाँ जायगा आपका profit law account में बात समस्में आ आरे है सरहां लेगि मेरे बच्चे आप मुझे बताओ अगर commission हमने partner को pay किया है partner को तो बता commission जो partner को pay करूँगा वो profit loss account में आएगा की app diversion heμεं आएगा जो commission में partner को pay कर रहा हूँ वो profit loss account में यानी IP expense record करेंगे या profit का distribution record करेंगे आप बताओ आप बताओ मैंने बताने वाला मैंने मैंने तो आपको हीट दे दिया कि distribution of profit यानि कि जो profit distribute होता है वो partner को क्यों होता जी उनके capital के बदले में और साथ इसाथ जो services यानि कि जो मेहनद कर रहे हैं उसके बदले में देना तो partners को अगर उनके services के बदले में या फिर capital के बदले में कुछ भी पे किया जाएगा तो वह आपका आएगा यहां पे जी अप्रोपरिशन account में जबाब मिल गया बच्चे मैंने नहीं कहा आपने बताया मुझे आपने खुद कहा कि सर जो कमिशन पार्टनर को पे किया जा रहा है यह तो partner को दे रहे हैं और उनके services यानिके उनके मेहनत के बदले में और मेरे बच्चे कुछ भी मेहनत को अगर कुछ भी partner को मिलेगा उनके मेहनत के बदले में तो आप उसको एप्रोपरिशन में record करते हैं इसलिए हमने कमिशन जो यहां पे किया कमिशन जो पे किया आपने कमिशन टू पार्टनर आपने क्या क्या यहां record किया आप समझे मेरी बात अगर मेनेजर को कमिशन पे किया तो यहां चला जाएगा partner को पे किया तो यहां चला जागा क्योंकि partner जो होते हैं उनको जब भी कुछ दिया जाएगा जब भी कुछ दिया जाएगा और अध्यान रहे उनके capital के वदले में या फिर उनके सर्विसेज के बदले में तो कहा जाएगा जी आपका एप्रपरिशन इकाउंट में बात समझवागे सर हाँ आगे सर आगे आगे बताओ सर आगे क्या पूशन चाहते हो लो मैं फिर एक पॉइंट और डालता हूँ एफ पॉइंट आपका एफ मुझे बताओ अगर हमने सेलरी पे किया है सेलरी टू मेनेजर एक मेनेजर है और उस मेनेजर को मैंने सेलरी पे किया जी या फिर अगला लिख रहा हूँ मैं यहां पे सेलरी हमने पे किया है सेलरी पे किया लेकिन मेनेजर को नहीं पार्टनर को पा मैं जब आप बताने वाला उसके पहले आप कर चुके मेनेजर हमारा employee होता है मेनेजर जो हमारा है वच्छे वो employee होता है हमारे under काम करता है हमारा partner नहीं होता है वो मालिक नहीं होता है तो मेनेजर को जो salary pay करूँगा यहां लिखूँगा लिखे ज़रा F point यहां चला गया अगर exam में आ जाए कि जड़ा बताओ salary जो हम pay करते है salary to manager वो कहां record किया जाएगा तो आप कहना कि जो manager को salary pay किया जाएगा वो जाएगा profit loss account में लेकिन जी point बच्छे जी अगर हम salary pay करते हैं अगर हम salary pay करते हैं और वो अगर हम pay करते हैं partner को अगर हम pay करते हैं partner को तो जड़ा बताओ कहा record किया जाएगा sir वो record किया जाएगा एप्रोप्रिशन account में तो आप समझो ना आपको कितना अच्छा लग रहा है हमने कहा कि लिखो salary pay किया manager को तो आपने यहाँ record किया अब तो जो पुछना सर पुछलो मैं बताने को त्यार हूँ अच्छा तो ठीक है मैं अगले दो तिन पुछता हूं ज़रा देखता हूं कि आप जबाब दे पाते हैं हमारा जी तक हो गया था आई जड़ा सर पूछो तो जड़ा आप पूछो तो आप हमें अंडर्समेट क्यों कर रहे हो हम बड़े समझधार बच्छे तो फिर लो बच्छे पूछता हूं मैं आप से आप लो यहां पर मैंने कहा जड़ा बताव कहता है कि रेंट हमने पे किया रेंट हमने पे किया आपका रेंट पे तो लैंडोड को उन्में रेंड पिया आप बता रेंड पिए करना कहा qualify होगा तर क्लाट सवाल जूपोर सिंबल सिंबल पूच रहे हो और कहते हो कि आप बड़ा ट deport कोशन करोगे यह लो तो lr जो पे किया लैंडॉड को रेंड तो यहां जाएगा रेंड हमारा क्या है यह expense है रेंड जो पे क्या TO लैंडलोड को लैंडलोड को जो शाय पूं आप पूसे पहुआएज तक पोलुध फिया अच्छा ठीक है लेंगे मैंना सवाल यह नहीं था बच्छी सवाल अब आ रहा है और देखता हूँ कि आपका common sense कितना काम करता है ये लो मैंने कहा आई अगला point आपका rent कहता है rent paid to partner rent pay किया हमने partner को एक मिनिट एक मिनिट sir rent pay किया partner को इसका मतलब क्या तो partner को pay किया मतलब for for using his property या his building अब बताओ कि आप partner को rent pay कर रहो यार rent जो pay किया partner को अब partner को rent pay किया वो कहां जाएगा ये तो सभाविक सी बात है कि partner ने अपने building firm को देदी होगी और बोला कि लो जी आप इसी में काम करो लेकिन मैं उसका rent लोंगा यही मतलब निकलका है ना बच्चे मैं और आप दोनों मिलके काम कर रहे है हमें एक जगह पे अपना office खोलना है office खोलने के लिए हमें एक building की ज़रूरत है तो या तो building मैं किसी और से rent पे ले लूँ या फिर उस जगह पे अगर आपकी ही प्रोपर्टी है तो आप से ले लूँगा जी rent पे बात समझ मारी है अरे या तो मैं बाहर वाले से लैंड़ोड का मतलब क्या हो गया मानलो कोई आउटसाइडर है आउटसाइडर मतलब क्या हो मैं और आप नहीं है बच्चे कोई और सा तो उससे जो उसको भी rent पे करना पूरेगा अगर मानलो कि मैंने आपसे building लिया कि अपनी building दे दो हम उसी में office खोलते हम आपको rent pay कर देंगे form आपको rent pay कर देगी तो जड़ा बता यह जो rent पे किया रहा यह भी क्या बोले जाएगा सर यह भी तो expensive है यह भी expense है मत्तों rent पे करना आपका लेकि मेरा सवाल सुन अप मेरा सवाल है कि अगर हमने landlord को rent पे किया तो आपने कहा आपका यहां जाएगा लेकि मेरे बच्चे अगर कहता हूं कि rent हमने partner को पे किया उनकी building को यूज करने के बदले में तो जड़ा बता यह रेंट आपका profit loss account में जाएगा यह profit loss प्रोफिट लोश में जाएगा जला बता यह profit loss कि अपर्पिशन एकाउंड में जाएगा जाएगा कि यह तो थोड़ा टिपिकल सवाल है हमें सोचना पड़ेगा सोचो ना फिर कौन रोकता आपको कौन रोक रहा आपको सोचो आप जितना सोचना है मैं थोड़े मना कर रहा हूं सोचने क्या आपको आप बस पूछे जवाब दे दो कि रेंट जो पे किया पार्टनर को फोर यूज किया और उसके बदले में जो आपने रेंट पे किया जला बता वह रेंट आपका प्रॉफिट लोस एकाउंड में आएगा कि अपर्परिशन एकाउंट में हुआ है जो थोड़ा हिन्ट दे सकते हो हाँ बचे हिन्ट क्यों नहीं दोगा हिन्ट देता हूं चलो मैं हिन्ट देता हूं लकिए जवाब आपने ही देना है मैंने जवाब देने माला है हिन्ट सुनो हमने कहा था कि प्रॉफिट लोस एकाउंड में इंकम और एक्स्पेंस इंकम एक्सपेंस इंकम रिकॉर्ड होते हैं पता यह बात ना और हम बात करें अगर यहां पर तो एक्सपेंस रिकॉर्ड होते हैं लेकिन यहां पर प्रप्रप्रशन होता है प्रोफिट का डिस्ट्रिबुशन होता है प्रोफिट का डिस्ट्रिबुशन होता है आप यहां प उनके बदले में जो भी उनको आप कुछ देते हो उनको मोलते हैं प्रॉफिट का डिस्टिबूरिशन आव जला एक एक करके मैं आपके साथ देखता हूं कि क्या बाते निकल के आ रही है जला बताओ अगर लेंडलोड ने सुरी पार्टनर ने अपनी बिल्डिंग दे दी और बिजनेस की प्रॉपर्टी थोड़े है वो तो आप ही की प्रॉपर्टी है पार्टनर की प्रॉपर्टी है लेकिन पार्टनर ने उस प्रॉपर्टी को देने के बजाए बोला कि मैं इस तो रेंड लूँगा रेंड तो मुझे वो ये पार्टनर का फर में कैप्टल नहीं ह है तो इत के मतल雅 का तो सवाल उठानी आपका यानिकी वो इंट्रेश्ट है निकि इंट्रेस्ट देंगे आपका अब जला रेंट की वाद करते हैं उनका सर ऐरेंटर करना जलना बता सर्बतीственव रेंटर करना क्या रेंट जो डहे रहे हैं पाई ृप कर रहे हैं अपना मैं काम कर रहा हूं क्या पार्टनर कोई काम कर रहा है अपनी मेहनत से अपनी बॉड़ी से फिर रेंट ले रहा है नहीं सर नहीं यह भी नहीं हो रहा है यह भी नहीं हो रहा है यह सर्विसेज के बदले में थोड़े आपका है तो सवाल खतम हो गया बच्च कि कोई मेहनत नहीं है उन्होंने एक बिल्दिंग रखा था रेंट पर दिया और रेंट हमेशा फर्म पे कर दी है तो मैंने बचे अकाउंट्स में यह जो रेंट पे किया पार्टनर को यह भी हम प्रॉफित लोस एकॉंड में दिखाते हैं एक्स्पेंस मानते हैं यानि कि अभी अभी मैंने आपको बताया था अभी अभी झाण उसको बोलते पको यहाँ पर रेंट परेंट पे करना चाहे आपने लेंट्नोड के रेंट हो आपने आपने पार्टनर को पेकिया है वो profit law से कवाण में जाएगा, इसमें कहीं कोई दोमत नहीं होना चाहिए, कहीं कोई दोमत नहीं बात समझ्मा रही है, सर हां जी, सर हां जी ये बात समझ में आगी, आगे बोलो सर, आगे बोलो, अब मुझे बताओ ना फिर से, मैं मेरे पस जगह कम है, मेरे पस जगह कम है, जगह भी है, मैं लिख सकता हूँ, यह लोग आपका J, यहाँ पर J हो गया जी, एक point आपका आपका आजाएगा, और यहाँ पर K, एक point और आजाएगा ठीक है न, फिर से सवाल मेरा निकल के आ रहा है, मालो कहता है कि आपने interest पे किया interest पे किया, on loan, loan, from bank, आपने bank से आपने कोई loan लिया है और उस loan पे आप interest पे कर रहे हैं, जड़ा बताओ, बैंक से आपने एक loan लिया था, उस loan पे आप interest पे कर रहे हैं, मुझे बताओ, यह interest आपका expense है, या profit का appropriation है, सर, bank को जो हम loan लिये थे, bank से जो loan लिया था, उस पे interest पे करना हमारा expense होता है, वो 11 भी class से पढ़ते हैं, अच्छा-च्छा, तो यानि कि यहाँ पे बच्चे जो आपका J point है, यानि कि interest जो होगा, interest on loan to bank, bank को जो आपने interest पे क्या, वो क्या होगा जी, आपका profit loss में जाएग यह हमारा profit loss का item है, ठीक है, लेकिन सवाल सुनो अगला आ रहा यहाँ पे, अगर question कह दे, interest पे क्या, interest on loan to partner, यह क्या हुआ, इसका मतलब है, आगे ज़्यदा detail में बताऊंगा, इस पे पूरा एक topic हमारा निकल के आएगा, आज सिर्फ थोड़ा से सुन लो, बस, थोड़ा से सुन लो, अगर partner ने कोई loan दिया है, पता है partner जब पैसा business में लगाता है न, firm के अंदर में, तो मुर्च यह दो तरीके से पैसा लगाता है, दो तरीका है, या तो क्या करेगा, वो capital देगा, capital या फिर वो loan देगा, अगर एक partnership firm को, एक partner अगर सबोज कि पैसा देना चाहता है पैसा business में लगाना चाहता है, तो दो तरीका बत्ये, या तो वो capital देगा, या फिर loan देगा, मैं कराओ कि अगर मालो partner ने कोई loan दिया है, sir loan कोई क्यों देगा, अगर वो partner है तो capital देना चाहिए, हाँ मैं आपने बिलकुल ठीक बोला, कि partner है तो उसको capital देना चाहिए, लेकि कभी कभी क्या होता है, कि partner जो होते हैं, वो आपका capital के साथ साथ loan देते हैं, loan क्यों देते हैं, वो आगे का topic है, मैं आपको आगे समझाओंगा, आपको बिलकुल चिंता नहीं करना, बस थोड़ा समझ दो कि मानलो partner ने कोई loan दिया है, और उस loan पे, suppose कि interest पे किया जा रहा है मुझे बताओ, partner के loan पे अगा interest पे किया गया, तो वो interest आपका profit loss account में जाएगा, या फिर आपका appropriation account में जाएगा, मेरा सवाल यह है, जिना बताओ, जो partner के loan पे interest पे किया जा रहा है, क्या मैं उसको expense मानूँ, अगर expense तो मैं यहां record करूँगा, लेकिन अगर आप कहते हैं, कि वो profit का appropriation है, तो उसको मैं यहां record करूँगा, आप बताओ, कहां पे जाएगा, सर्थ दिमाग नहीं काम करता, आप ही बता दो ना, तो ठीक है, क्या attention करना, मैं हूँ ना बच्छे, सुनो मेरी बात, मैं इसको सचूँगा, आपने partner के loan पे interest पे किया, आप बता, loan, हमने कह बता था कि distribution जो होगा profit का, उसमें क्या आएगा, उनके capital पे interest देना, अगर उन्होंने capital दिया है, तो capital पे जो पे करूँगा, वो यहां पे आएगा, या फिर वो जो अपना मेहनत कर रहे है, उसके बदले में जो जाएगा, वो यहां पे जाएगा, बच्छे, लोन देना, न तो कोई capital है, और नहीं कोई partner की मेहनत है, तो मेरे बच्छे, पार्टनर को, अगर partner ने कोई loan दिया है, और उस loan पे अगर firm interest पे करें, तो वो expense माना जाएगा, वो profit का distribution नहीं माना जाएगा, और वो जो interest पे किया जाएगा, वो भी क्या करेंगा, आप यहां record करेंगे, तो आ on loan, on loan to partner, आप जो partner को यहां पे loan पे interest पे कर रहे हैं, वो भी कहां जाएगा, आप profit loss account में, बात समयवारी मैंने क्या बता है, आपका, कुछ भी tension नहीं है, अगर partners को उनके capital और services के बदले में, जो भी मिलेगा, वो आएगा, अप्रपरिशन अकाउंट में, लेकिन अगर मान हमें दो-दो नमर के कोशन आते हैं, चार्चर नमर के कोशन आते हैं, बड़े-बड़े कोशन में भी concept डाल देता है, कि जो बताओ, partner को हमने rent पे किया जी, partner के loan पे हमने interest पे किया, आप बताओ, ये कहां जाएगा, तो आप बोलना profit loss account में, ना कि appropriation account में, याद रहेगी बा या फिर उनके services, यानि कि मेनद जो खून पसीना वो लगा रहे हैं, उसके बदले में जो मिलता है, इसकी सवाए कुछ भी, अगर partner की property है, उसको हमने rent पे लिया हुआ है, हम rent पे कर रहे हैं, वो भी expense माना जाएगा, partner से हमने कोई loan लिया है, हमें कुछ interest पे करना, वो भी य मेरे साथ, मैं भी कराऊंगा, उन कोशन में कहीं न कहीं ये points आपको यूज किये जा रहे हैं, कि ये कभी interest on loan to partner कहा देगा, कभी rent कहा देगा, तो आप परशान नहीं होना, आपको पहले सा पता कि कौन सी चीजे profit loss account में जाएगी, कौन सी appropriation account में जाएगी, बात समझ में आ ये खुद समझाएंगे कहा जाएगा, तो जोना बताओ ना, salary पे करना, आपका advertisement कराना, आपका commission पे करना, rent पे करना, सब कहां जाएगे, सर अगर वो आपका, ऐसे तो खर्चे सब यहां जाते हैं, हाँ अगर कुछ इसमें से जो capital के बतले में पे किया गया, या जो profit का, services के बदले में दिया, वो जाएगा आपका proportion account में, ठीक है न, सर हाँ, चलो फिर, आप इसे को भी करो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ता हूँ, सर ये तो हमारा हो गया, ये तो हमारा हो गया आपका, तो मैं काम करता हूँ, फिर मैं इसको मिटाओंगा, और मैं बहुत बढ़ा पाप करने वाला था, बच्चे, मैं बहुत बढ़ा पाप करने वाला था, रोग दिया आपने मुझे, रोग दिया, मैं इसको नहीं मिटाओंगा, मैं पहले सिब इनको मिटाओंगा, पहले मैं इनको मिटाओंगा, मैं अभी उनको नहीं मिटाने वाला, मैं एक बहुत एक typical theory को मैं बड़े simple तरीके से आपको बता देना चाहता हूं ताकि बाद में आप मुझसी यह न कहें कि सर आपने यह तो समझाए नहीं था और आपने topic खतम कर दिया यह लो मैं यहां पर आपको दिखाता हूं सर यह दो format आपने क्यों छोड़ दिया आपको बताता हूं बचे आपको बताता हूं ध्यान यहां ध्यान यहां यहां देखो ध्यान यहां बचे ध्यान यहां पता है आप जितने भी नाम आपने profit-loss एकौन में दिखाये ना जो भी नाम आपने profit-loss में दिखाया या जिस नाम को भी आप profit-loss एकौन में दिखाते हैं profit-loss एकौन में मेरे बचे इन सबको आप कहते हो यह है charge आप इनको कहते हो charge against profit अगेंस profit जहां लगना यह एक word है पता नहीं कितने बार पता नहीं कितने बार इसको पर में थियोरी आ चुका है एक्जाम में यहां लगना जितने भी नाम आप profit-loss एकौन में दिखाते हैं उन सबको क्या बोलते है चार्ज अगेंस profit अगेंस profit यानि कि profit में जिसको चार्ज यानि कि खर्ज करुप में दिखाना है यानि कि profit को निकालते हैं समय जिनको भी खर्ज करुप में दिखाया जाता है उन सबको क्या बोलते हैं यहां भी जगा laying up कोई बड़ी बात नहीं है जग gid ogren नहीं करना मेरे सार्ट crust समझा देन था इसलिए काम खतम हो गया those items which are which are which are debited to which are debited to debited to आपका profit and loss account मिले बच्चे जितने भी नाम को आप profit loss account में दिखाते हैं उन सारे expenses को उन सारे नाम को कहा जाता है charge against profit charge against profit का मतलब हो गया जिनको profit में खर्च गुरुप में दिखाया जाएगा बात समझ में आ रही है सर हां तो सिर्फ पिर बताओ ना सर इनको क्या कहा जाएगा मेरे बते आप देखो ना यहाँ पर और क्या क्या आ सकता है जी आपने इंट्रेशन कैपिल लिखा कमिशन लिखा सैले दिया और यह बड़ी सरे नाम था profit डिवाइड करना जो भी आपका था तो जितने भी आइटम्स आपके profit loss एप्रोप्रेशन एकाउट में आते हैं जितने कि यह profit का आपका एप्रोप्रेशन है यह आपके profit का डिविजन है यह profit के डिविजन होते बचे profit का आपका एप्रोप्रेशन है कोई पूछ दे कि एप्रोप्रेशन प्रोफिट का मतलब क्या होता है तो बोलना कि दोज आइटम्स दोज आइटम्स विच आर विच आर लिख प्रोप्रिशन एकाउंट एप्रोप्रिशन एकाउंट जो प्रोफिट लोस एप्रोप्रिशन एकाउंट में जितने भी नाम आते हैं जितने भी नाम आते हैं उन सब को कहा जाएगा एप्रोप्रिशन प्रोफिट यह था चार्ज अगेंस प्रोफिट इसको बोलते प्रिष्ट लिए पार्टन में प्रेंड अगर आपनलो की पौपिट को देना लगागी तवी पर्टने को देना को देना फिर उसी तरिके के से मालो यहां पए परीजर में ट्रांसेर्ट करना पिछली क्लास में देखा था जा था प्रवल पूर्पित कहा जाएगा और जीन नाम को मिने बचे आप प्रम प्रम इसकाउंड में बिखा थे ए हम उसको बोलते जी आपका उसको wordt क्या वैं सब्सक्राइब DM आ ON कई सारे question में topics आएंगे तो कोई tension की बात नहीं है आपके लिए आप कोपी कर लो फिर आगे की बात करता हूँ आप मुझे अगर अनुमती देतों मैं इसको मिटा दू बच्चे आप मुझे अनुमती देतों मैं मिटा दू सर लिख लिया, आप मिटा लो सर, मिटा लो, हमने अनुमती दिया, धनिवाल बच्चे, धनिवाल, आपने मुझे कहा मैं मिटा देता हूं, लो मैं इसको मिटा देता हूं, और अगर आप नहीं लिख पाएं, थोड़े स्पीड अगर स्लो है, तो भी टेंशन क्या है, आप समझ में, सर, हाँ, हमने पहले किसम खाया है, और हम कुछ भी रटेंग नहीं, हमें सारी बातें समझनी हैं, बहुत प्यार से, बहुत प्यार से, टेंशन होगी, तो मैं आपके साथ खड़ा हूं, मैंने अपना नंबर आपके साथ शेर किया था, आप नंबर पे फोन करके, या मैसेज करके खास कर, अपना मुझे टाइब कर दो, मैं आपको उसका जवाब दे दूगा, हो सके तो, फोन करके भी मैं आपको बता दूगा, लेकिन आपको पुर्शानी नहीं आने दूगा, ये बात याद रखेंगा, ठीक है, चलो, अब मैं कुछ और कुंसिप को आग चाहोगे भी ने फिर आज के बाद, क्योंकि आपके दिमाग में आज ही सारी बाते बैठ जाएगे, चलो, मैं शुरू करता हूँ, लिखी मेरे साथ आज यहाँ पे, आज की क्लास में फिर से शुरू कर रहा हूँ, आपका कॉंसेट बिल्डिंग कोशन, कॉंसेट बिल्डि आता है, चलो, शुरू करता हूँ, चलो, शुरू करता हूँ, लिखो मेरे साथ यहाँ पे एक एक जामपल नंबर वन, आज का एक जामपल नंबर वन, कहता है कि राम एन मोहन, मेरे बच्चे दो पार्टनर है, दो पार्टनर है आपका, कहता है कि इनका जो कैपिटल है, बि पिर कहता है कोशन में कि आपने जो net profit कमाया है net profit जो आपने कमाया है कि कहता कि विफोर विफोर और अब का manager's commission कहता है कि manager का commission manager ध्यान दा है manager अभी हम topic को लेकर छोड़े हैं बच्छे manager commission को charge करने के पहले before कहता है जो profit आपका है वो कहता है कि मालनो यहाँ पे 80,000 का amount आपका है 80,000 का profit है बच्छे ठीक है ना फिर कहता है कि जो manager का commission है कहता है कि manager का commission है वो commission कहता है यहाँ पे मालनो वो कहता है कि आपका 10,000 का amount आपका है 10,000 का amount फिर कहता है कि जो इनका partnership deed है partnership deed है यह नाम हमने पिछली class में यूज किया था नाम तो सुना ही होगा आपने नाम तो आपने सुनी लिया होगा बच्छे partnership deed उस deed में जो agreement है partners के भीच में उस agreement में कहता है कि देखो जी partner को यहाँ पे interest मिलेगा on capital और जो interest on capital आपका होगा वो कहता कि मालनो आपका 10% per annum के साथ से ठीक है ना फिर कहता कि हमें salary भी देना है salary भी देना है A को और वो कहता कि मालनो यहाँ पे आपका 15,000 रुपे का amount है 15,000 का amount और कहता है कि जो profit ratio है यानि कि जो profit भच जाएगा वो profit हमें partners के भीच में मालनो कहता है कि equally हमें divide कर देना है ratio क्या होगा question बताएगा आपको बिल्कुल चिंदा नहीं करना मुद्दा वो नहीं है बच्चे मुद्दा वो नहीं है मुद्दा कुछ यहाँ पे है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ आप इसको लिख लो और फिर कहता है कि prepare कहता है कि prepare profit and loss appropriation account वो कहता है कि आप एक काम करें आप बना लो profit loss appropriation account आपको ठीक है ना बोलता बताओ क्या करेंगे तो आज आप मैं आपको दिखाओं इस question को कैसे solve किया जागा आपका हमें बनाना जी profit loss appropriation account चलो शुरू करो मैं हाँ सर शुरू करो देखो पहले तो मुझे यह बताओ solution करते समय कि यह जो profit आपको बता रहा यह देखिए आपका net profit बिफोर बिफोर मैनेजर्स कमिशन बिफोर का मतलब हुआ जिसमें मैनेजर का जो कमिशन है अभी तक आपने उसमें मैनेजर्स नहीं किया है वो profit कहता है कि 80,000 का माउंट आपका है 80,000 का माउंट है मुझे बताओ इसमें से कितना बता रहा जड़ा मुझे बताईए तो सर मैनेजर्स कमिशन है वो तो आपका यहां पर 10,000 है तो 80,000 में 10,000 तो आपका मैनेजर का कमिशन हो गया मुझे बताओ इस कमिशन को मैनस करने के बाद अमाउंट कितना बच जाएगा यहां पर 70,000 70,000 रुपे यह हो जाएगा आपका net profit यह हो जाएगा हमारा net profit और यह कहा जाएगा जी after after बैचे यहाँ पर commission after manager's commission manager के commission को minus करने के बाद आपका इतना सरी क्या कर रहे हूँ आप बस ऐसी मन किया लिखने का लिख दिया बच्छे अभी कुछ नहीं किया आप भी लिख लो आप भी लिख लो कि यार profit जो manager का commission minus करने के पहले 80,000 रुपे है और फिर question कहता कि manager का commission 10,000 रुपे तो 10,000 अगर minus करूँ तो commission minus करने के बाद amount कितना बचेगा यही बचेगा नबचे यह कोई बड़ी बात तो आप नहीं बता रहा हूं आप पता नहीं अपने आपको क्या समझ दो यह तो हमें पता है आपने ठीक बोला बचे आपने ठीक बोला कि आप भी बात पताए लेकिन फिर आप मुझे यह बता हूं कि अगर मैं यहां पे profit and loss एप्रोप्रिशन एकाउंट बनाऊंगा अगर मैं यहां पर प्रोफिट एप्रोप्रिशन एकाउंट बनाऊंगा तो मुझे यह बताओ जिस profit को मुझे partners के बीच में divide करना है वो profit यहाँ जो लिखा जाएगा by net profit सिर्फ इतना बता दो जो profit मुझे partners के बीच में divide करना है वो profit आपका 80,000 है कि 70,000 है बस इतना बता नहीं सवाल पुछता कुछ मैं नहीं कोई बात करता है आप से मुझे इतना बता दो कि 80,000 में 10 जर्पे हमें commission पे करना manager को ध्यान रहे अभी पढ़कर निकले बच्चे manager employee होता है manager employee होता है और employee को जो हमें commission पे करना है वो profit loss account में आएगा कि appropriation account में आएगा पहले आप मुझे ये बताओ पहले मुझे आप ये बताओ कि जो manager को commission पे किया गया वो profit loss account में जाएगा कि appropriation account में आएगा इस यह यह क्या पूछ रहो यह तो सिंबल सी बात यार अभी अभी समझाया था मैंगेजर इंप्लॉई होता है इंप्लॉई को कुछ भी पे करना है तो वो तो जाएगा प्रॉफिट लॉफ से काउन में जिसको उने कहा था चार्ज अगेंस प्रॉफिट कहा था ना बच्चे हाँ वो तो आपने कहा था तो मुझे बताओ जिस प्रॉफिट को मुझे पार्टनर्स के बीच में डिवाइड करना है जिनका एप्रॉफिट करना है जिनको प्रॉफिट करना है जिनको प्रॉफिट करना है वो प्रॉफिट कितना है सर वो तो 70,000 है बस बच्चे बस मैं य नहीं चाहता था ये लो लिख दिया आपके ही द्वारा बताए वह अमांट सतर जार रुपर सेवेंडी थाउजन यह वह प्रोफिट जो में पार्टनर्स को देना है तो आप एक काम करो यह जो सेवेंडी थाउजन का मांट है वह पार्टनर्स में आप देना शुरू करो तो आप एक काम करना जला बता अब पार्टनर्शिप में एगरिमेंट क्या है सर्फ पार्टनर्शिप में एगरिमेंट है कि पार्टनर्स को हमें इंट्रेस्ट और कैपिल देना है ठीक है दे दो फिरा दो पार्टनर है राम और दुसरा कोरे जी मोहन आपका राम एन मोहन तो म मैं क्या करूँ गा जी? यह जो interest बचे, 10% की हिसाब से 2.000 का चितना हो गया? 20.000 बीस हजार रुपे का माउंट आपका और जो एक लाह का माउंट यह तीन परसेंट की हिसाब से इतना हो गया आपका? 10.000 का माउंट आपका. 10.000 देखो यह räoom को दे दिया जाएगा और यह mohan को दे दिया जाएगा फिर से slowly मेरी बात सुनो Out of seventy thousand तीस हजा़ रुपे में से बीस जा़ रुपे नाम को दे दिया जाएगा और mohan को दस जा़ रुपे पता यह राम मोहन जो है न बच्शे वो घर लेकर नहीं जाते हैं पैसा कि यहाँ जी आज हमने क्या गया घर लेकर चले गए फर्म पता क्या करती है जितना भी उनको इंट्रेस डेरी है न वो उनके capital account में add कर देती है तो यह राम के capital account में और मोहन के capital account में क्या होगा amount जाके add कर दिया जाएगा और कुछ नहीं आपको यहाँ बात समझे मारी है यहाँ पर कुछ और भी होगा हम आगे discuss करेंगे अभी आएगा कि capital account कैसे बनाया जाता हम वहाँ discuss करेंगे आज उस मुद्धे को भी छोड़ता हूं आज हम उस मुद्धे को भी ठेच नहीं करते हैं वह आगे आपको clear हो जागा अपने आप फिलाल समझे ना कि 70 रुपे में से interest on capital का 20 रुपे राम का जो capital account उसमें जाका हम एड़ कर देंगे क्योंकि वह उनका पैसा है जी और जो मोहन का है मोहन का क्या करेंगे हम जाके एड़ कर देंगे ठीक है तो आप देखो 15,000 रुपे का मौंट आपका 15,000 का मौंट अच्छा मैं इसको लिक ना भूली गया यह बाहर कितना चला गया 30,000 का मौंट आपको याद हो का पिछली क्लास में हमने सिभ राम मोहन और ए लिखा था सुरी ए न जाएगा जी और आपका क्या सैली आपके एकांट में चला गया आप कहता है कि जो बैलन्स बच जाएगा तो बैलन्स जो बच जाएगा प्रोफिट आपका ट्रांसवर टू जो बच जाएगा वो क्या करेंगे जी राम के कैप्टल अकांट में हम जाके एड़ कर देंगे औ और Mohan के, Mohan है ना दूसरा सरा, हाँ, तो Mohan का जो आपका profit Mohan के capital में जाके add कर देंगे, है ना, Mohan के account में आपका add कर देंगे, तो आपने क्या करना है जी, आप ज़रा बताओ कितना मिलेगा यहाँ पे, तो सर 70,000 का जो profit था, वो 70,000 में आपने क्या क्या है, 30,000 तो as interest दे दिय तो 25,000 का profit बज़ गया है और यह profit क्या होगा जी राम और मोहन के capital में एड़ कर देना है रेश्यो एक्वल है तो आपने क्या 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 एड़ कर दिया काम पूरा आपका हुग बात समझ में आई लेकिन जो आपने capital लिखा तर वो नहीं समझ मैं क्यूं आपका हुआ देखो इसका meaning मैं पूरा तो समझाओंगा आगे इसका पूरा meaning समझाओंगा बच्चे आगे इसका topic आएगा capital account कैसे बनाते हैं लेकिन थोड़ा सा meaning मैं आपको समझा दू ताकि आपका tension खतम हो जाए कि मैं क्या कर रहा हूँ बात समय मारी है बता दूसर फिर समझ में एव सब्सक्राइब को ठीक है तो आप देखिए रहां यहां पर क्या nutshell था हृँ रहे हैं मैं समझा हो इसका मतलब यह copy हो गया आपका यह copy हो गिया सबह जी सर यहां तक टो रहो गया तो थीक है अप जो आगे लिखूँए वहां को लिखना नहीं है आपको लिखना नहीं है आपको बस मेरी बाते सुन लेनी है लिखना नहीं है लिखना नहीं है बच्चे लो मैं कुछ समधा रहा हूँ आपको देखो यह रहा हमारा balance sheet balance sheet आपको और इस balance sheet में मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर याद करो जब आप 11 क्लास में थे चोटे बच्चे बहुँ छोटे बच्चे आप जब 11 क्लास में थे बच्चे तो आप याद करो आपने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया था यह लिखना नहीं आपको बस मेरी बात सुननी है एंड आपने बनाया था profit loss account यह topic हम आगे भी discuss करेंगे थोड़ा से समझाओंगा ताकि आपका यह concept clear हो जाएक हम कर क्या रहे है आप देखो ट्रेडिंग profit loss बनाकर आपने यहाँ पे net profit निकाला था याद है बच्चे सर हां सर हमें याद है फिर आपने क्या किया था यह जो profit आपने कमाया था आपने यहाँ पर एक balance sheet बनाया था और उस balance sheet के अंदर में आप देखो आप यहाँ क्या करते थे मैं याद इलाओं कि जो partner का capital partner वहाँ तो एक यह आदमी होता था जी तो उसका जो profit को लाकर हम यहाँ पे add का दे थे यहाँ थे सर हांसर यह तो हम करते थे कि जितना आपका profit कैटल में एड हो जायाए को करते थे आप सर हां जी करते थे मिरें बच्छे वही काम हम यहां भी कररें टिक कर दूं यहां प्वालो दो हैं, मालो पार्टनर यहां पे दो हैं, तो आपने क्या क्या यहां लिखा हुआ है, एघ का Кैप्टल मैं मैं इसको मिट आउनगा, में पस जगह तो यहां दिखा देता हूं क्या जाएगा थोड़ा सो और उपर करके यह रहा आपको यहां पर बैलनेशीट देखो 11th class का बैलनेशीट क्या होता था और 12th class का बैलनेशीट कैसा होगा यह हमने क्या क्या बनाया सर हम भी बनाए नहीं बच्चे मैंने कहा तो था आपको नहीं बनाना बस मेरी बाते सुननी हैं यह रहा आपका 11th class का बैलनेशीट जो कैपिटल एक ही बंदा होता था उसका जो भी कैपिटल होता था उस कैपिटल में आप इस प्रॉफिट को लेकर एड़ कर देदे थे आप हाँ जी सर हम यह करते थे प्रॉफिट तो एड़ लॉस तो मैनस और यह बाहर जाता था सर और भी कही चीज़ प्लस मैनस करते थे ड्रोइंग सी हम उनकी बात ही नहीं कर रहो तो हम बात में देख लेंगा हम इसके बारे बात करें बचे यह तो 11th class अब देखो 12th class में हमारी परिशानी क्या है कि दो पार्टनर है एक हो गया राम एक हो गया आपका यहाँ पर जब दो होगा तो अलक से दिखाना पुरेगा और दूसरा आपका है मोहन कैप्टल ठीक है ना सर हां राम का capital मालो 2,00,00 रुपे का माउंट था मोहन का capital जो कोशन था जी हमारे मुताबिक 1,00,00 का माउंट था है ना अब दो को हमने क्या किया कि ये profit ये तो 11 class था अब मैं 11 को काटता हूं और आगे हम 12 class में लो मैंने एक ही second में आपको 12 class में डाल दिया और 12 class में हमारे इस्ट्रिबूट करते हैं 12 class में profit loss account के बात क्या बनता है ये बाते हमने पिछली class में आपको बताई थी अब हम क्या करेंगे 70,000 का जो profit वो पार्टनर के बिच में डिवाइड करेंगे जब पार्टनर के बिच में डिवाइड करोगे तो हमें क्या करना होगा जैसे 11 class में profit क को आपने capital में add किया था उसी तरह किसे 12 class में भी profit जैसे जैसे पार्टनर के बिच में डिवाइड होगा उनके capital में जाके add हो जाएगा capital में क्या करेंगे बचे हम add कर देंगे इसलिए हमने क्या बोला यहां पर राम capital account मोहन capital account यानि कि 20,000 रुपे राम के capital में जाके add हो जाएगा और 10,000 रुपे मोहन के capital में जाके add हो जाएगा इसलिए जब भी हम entry pass करें तो वहां लिख़रा है राम capital महण कैपल मतलब capital के नाम लिखा जा रहा है क्योंकि ultimate लूप profit जाके capital में plus minus हो जान denkt सुर्ण हाँ वे कैप्स्हां ये लेकिन मैंने पूरी बात नहीं समझा है capital account में स्पेड़ों लिखो secrets एड़याा गया आज तो बस मैं आपको स्ट्रोंग कर दना चाहता हूं बाकी बच्चों के मुकाबले ताकि आप ही रहें और दुनिया में कोई नहीं रहें बस यहीं मकसद आपका और यहां थेक है यह तो काम हमें समझ में आ गया अब बता हूं जा करें दो आप फो आप अनियर को मैंसर करने के बाद ही आप यहां पर लिलेiben तो यह कम हम इसको मिटाते हैं आपका अभी समझ के होंगे आप अच्छा सर आप चाहो ना तो आप हमें कोई कोशन देखें आप हमारा कॉंसेप्ट चीह कर लो कि हमने सीखा के नहीं सीखा दूँगा बचे पुछूँगा भी सवाल रुख जाओ जोड़ा दो मिनिट के लिए पहले मैं आपको थोड़ा शक्ति तो देदू थोड़ा स्ट्रोंग तो कर दूँँ आज की क्लास के बाद जब घर से बाहर निकलोगे आप देखना आपके शरीर में दो से तिर इंच की ब कोई बात नहीं नए कपड़े लेना आपका दिवा कहां चला गया मैं आपकी शक्तियों की बात करता हूं आप कपड़े और जूतों की बात कर रहा हूं अरे वह टेंशन छोड़ो ना पहले आज आज और हम स्ट्रॉंग बात कर लें यहां पे लो मैं एक एक्जांपल और को करेंगे आप मेरे साथ लिखना शूरू करेंगे एक्जांपल नबर टू एक्जांपल नबर टू कराओ सर कराओ हम भी रेडि हैं आपके साथ जो कराओं केम करने को त्यार थीक तो लिखो यहां पर मैं नाम दे रहा हूं मजे कुछ अच्छा सा कहता है कि एक तो बताओ क्य का माउंट है और यहां पे 2,00,00 रुपे का माउंट है लिग दे हमने यहां पर सरी तो ठीक है आगे बताओ कहता इस बार ध्यान देना वो बदमाशी कर रहा है कोशन कहता कि जो नेट प्रोफिट है प्रोफिट बहुत ध्यान से कोई जलवाजी नहीं है कहता कि आफ्टर जलरी टू एक्स प्रोफिट एक्स की सेलरी आफ्टर यानि की एक्स की सेलरी मैनस करने के बाद यह कहता है कि आपका 3,80,000 का माउंट आपका है 3,00,000 रुपे का ठीक है फिर कहता है कोशन में आपका यहां पे फिर कहता है कि जो पार्टर्रशिप डिड है बच्चे इनके बीच में जो पार्टर्शिप डिड है उस डिड में जो एग्रिमेंट है उस एग्रिमेंट के मताबिक पार्टर्स को हमें इंट्रेस्ट और कैपिटल देना है और वो कहता है कि मानलो 10% की साबसे कि पेदा कि शेलरी भी हमें देना है शेलरी टू एक्स और यह कहता है मानलो आपका 20,000 रुपे का माउंट है 20,000 का माउंट आपका अच्छा अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट करते हैं जो एक्स को देना है 20,000 रुपे का माउंट आप मेरे साथ और यह कहता है कि जो एक्स को देना है इसको मेनस करने के बाल आफ्रका मतलब क्या जिसमें यह 20,000 रुपे मैनस हो चुका है कहता है वो प्रॉफिट यह तीमाउंट आपका ठीक है ठीक है जी आगे बढ़ो आगे बढ़ो फिर कहता है कि आपका यह हो गया और कहता है कि जो प्रॉफिट रेशियो है यह कहता है कि जो प्रॉफिट रेशियो होगा वो कहता है कि मान लो यहां पर कितना लिखू बताओ आप जितना बोलो को वही लिखूंगा लो आपने नहीं कहा लिख दिया मैंने 2-3 कुछ भी हो सकता है आपको चिंता नहीं करना जो रेशियो का कोशन बताएगा ठीक है बच्चे सर हाँ तो इंट्रेस्ट रॉन कैपिल 10% सेलली एक्स को देना बीस्टर पे रेशियो कहता है 2-3 का बोलता है प्रिपेर प्रिपेर प्रोफिट एंड लोस आपका एप प्रोपरिशन रिकाउट यहां दखना आगे आने वाले जितने भी बड़े-बड़े कोशन सोंगे मैं उन कोशन की आपकी त्यारी करा रहा हूँ मतलब मैं आपको वो सिंबल तरीके से पहले चोड़े टुकड़ में आपको समझ ngoikeне के बाद यह होगे आपका सरहां मैं सोलुशन में आता हूँ बची सोलुशन एक तो मैं लिखो यहां पर हमें कोशन के मुताबिक क्या बनाना है सब हमें बनाना है प्रौफिट एन- लोउस एप्रोपरिशन एकाउट हमें बनाना है प्रोफिट एप्रोपरिशन एकाउट बात समझे मारी सरहां जी लिजे मैंने ये बनाए आपके साथ प्रोफिट लोज एप्रोपरिशन एकाउट ये लिखा मने बच्चे यहां पर यह हुआ आपका profit loss appropriation account ठीक है न सर हाँ जी मुझे यहाँ पे वो profit लिखना है मुझे यहाँ पे वो profit लिखना है जिस profit को मुझे partners के बिच में divide करना है अजीब सिस्थिती है बचे मेरी मैं समझ नहीं बारा हूँ कि मैं कितना लिखो मुझे यहाँ पे वो profit लिखना है जिस profit को partners के बिच में divide करना है जड़ा मुझे बताओ कि क्या वो profit जो partners के बिच में divide करना उसे 3,80,000 रुपे है आप मुझे बताए कि जिस profit को partners के बिच में जो divide करना है जो partners के बिच में distribute करना वो क्या 3,80,000 का amount है नहीं सर नहीं यह 3,80,000 का जो amount है कहता है कि after यह 20,000 रुपय है X को X यानि कि जो partner को salary देना है उस salary यानि कि 20,000 को minus करने के बाद कहता है कि 3,80 का amount है बाद से में वारी है सर हाँ फिर क्या करें सर कुछ नहीं आप पहले काम करो पता कर लो वो profit कितना है total profit जो कि हमें partners में distribute करना है तो आप पता क्या करेंगे इसके बाद लिखें यहां पर working notes आपका लिखें working notes number one कहता है कि जो net profit है after आफ्टर आफ्टर आपका salary 2X, X की salary को minus करने के बाद profit कहता है कि 3,80,000 का amount है 3,80 का amount, X की salary को minus करने के बाद amount कहता है कि 3,80 का है मुझे बता वो total profit मुझे जानना है जिस profit को मुझे partner के बिच में divide करना है तो मैं क्या करूँगा, सर यह कौन से बड़ी बात है अगर इसमें से partner की कोई चीजे minus हो चुके तो उसको add कर लो आप देखो न, salary to X आप कितना दे चुके है कहता कि सर वो 20,000 का amount है तो आप देखो न, 20,000 रुपे आप इसमें क्या करना? add कर देना और फिर ही वो जो 4,000,000 रुपे निकल के आएगा ये वो profit है जिस profit को हम divide करेंगे partners के बिच में और इस profit को बोलेंगे हम total profit बच्चे आपका यही वो total profit है total profit जो हमें आपका distribute करना partners के बिच में बात समझ मारी है यहां लेकिस एक बार समझा दो को अच्छा लगेगा ठीक है 383 का माउंट है कहता है कि X की salary को मैनस करने के बाद 383 का माउंट है X की salary को मैनस करने के बाद X क्योंकि partner है बच्चे तो partner को जो 24 रुपे आप दे चुके हैं मतलब इसमें से मैनस कर चुके उसको add कर लो फिर कहना है कि यह total profit जो आपका वो कितना जी चार लाक और यह चार लाक रुपे partners को बिच में divide करना है तो मैने बच्चे यहां पे profit चार लाक रुपे लिखूँगा याद अखना मुझे वो profit लिखना है जिस profit को completely partners को बिच में divide करना है अगर इसमें कुछ चीजे मैनस हो चुकी है जो partner को दिया गया है तो उसको मैं add करना पड़ेगा पूरा profit निकालने के लिए निकाल लिया अब इसके बाद क्या करो जी आप यहां पे अपना distribute करना start करो तो देखो अब agreement क्या है तो interest on capital हमें देना है interest on capital जड़ा बताओ x को और y को x का interest कहाँ add हो जाएगा sir उनकी capital account में good आपने सही बोला y का interest कहाँ चला जाएगा sir y की capital account में ठीक बोला आपने बच्चे यहां पे x का interest x में y का interest y में आप दोगो ना 10% कहे रहा है तो 10% आपका 3 लाख रुपे का यहां कितना हो जाएगा 30 थाऊच्ट 30 थाऊच्ट एक काम करना यहां 10% per annum लिख देना पर annum यानि कि पूरे साल का interest आपका है 10% आपका इसका भी कुछ आगे में निकल गयागा मैं आगे आपको समझाओंगा y का कितना हो जागा 10% आपका 2 लाख का सर 20 जाऊच्ट आपका तो 30 प्लस 20 कितना हो जागा आपका 50 थाऊच्ट आपका दे दिया हमने अब आप क्या करो जी agreement के मताबिक salary भी हमें देना है किसको देना है सर X को तो X की salary X की capital में जाके add कर देना और वो amount कितना बता रहा है 20,000 रुपे सर salary तो दे दिया गया था हाँ बचे salary जो 380 में मैंने सो चुगा था तभी तो मैंने 4 लाख लिखा तभी तो वो 20 जो मैंने सो जोगा उसको add कि आप पूरे चार लिखूँगा क्योंकि 20 यार का जो salary दिया गया है वो मुझे एप पूरे प्रिशन अकाउंट में दिखाना है यह rule है कि partners को जो भी कुछ दिया गया आप उस अकाउंट में दिखाईए हम दिखा रहे हैं जो मैं अदियों पर्फिट ट्रॉंस प्रांट्स टूब है आप ट्रांटर कीज нужно जी किसको तो अऄो प्रॉफिट एकस के capital यह हो गया आपका 1,32,000 का माउंट और डिवाइड में 2 इंटू आपका 3 यह आगया आपका 1,98,000 का माउंट आपका 198 आपका and question complete बात हो गई बात खतम होगी बच्छे आप तो कुछ बचा ही नहीं आपने profit को क्या क्या इस तरीके से किया और काम खतम किया question हमारे complete आपका हो गया लिख लो आप इसको लिख लो लिख लो कि सर यह तो बड़ा मजधार topic है सर मजधार topic है हाँ बच्छे हाँ सारे topic मजधार है बश्रतर की समझ में आ जाए तो मैं तो आपको पहली कह चुका हूं कि मैं आपको करा रहा हूं concept building question concept building question का मतलब होता है जिससे आपके concept को strong करूंगा फिर मैं कोई भी question करा हूंगा आप दुनिया के कोई भी question करें कोई भी examiner question दे आपके बड़ा राम से solve होएंगे मैं इसको मिटाओंगा लिख लिए आपने सर हां सर मिटा दो मिटा दो मैं सर मिटा दो मिटा दो हां जी सर हो गया लो फिर मैं मिटाता हूं लो मैं मिटा दिया लो अब मैं आप पे दो फूल फेक चुका हूं बच्चे मैंने आप पे दो फूल फेक दिया अब मैं पत्तर फेकूंगा आप पे एक पत्तर फेकता हूं देखता हूं कि आप उस पत्तर को अपने सर पे जहल पाते हो को नहीं जहल पाते हो दो सर दो हमारा सर स्ट्रॉंग हो चुका है लो सर एक्जा चैण के जो आपका नेट प्रोफिट है आफ्टर आफ्टर कहता है कि राम सेलरी राम की सेलरी मैनस करने के बाद बट बिफोर बिफोर आपका कहता है जी यहां पर मैनेजर्स कमिशन लो मैंने तो दोनों मिला दिया मैनेजर्स कमिशन ये क्या लिख रहो ँइन यहां पर मैंजोश में पता नहीं क्या लिखते चला når रहा हूं लिखो यहां पर मैनेजर्स कमिशन आपका मैनेजर ॐ कमिशन यह कहता कि प्रोफिट जिसमें राम की सेल्डी मैंनस हो चुकी है लेकिन अभी तक मैनेजर का कमिशन मैनस नहीं हुआ याद खना राम यहाँ पर पार्टनर है बच्चे और मैनेजर यहाँ पर इंप्लोई है लिख देता हूं आपका शायद आप दिमांग से निकल गय है कि मैनेजर स्वरी मैनेजर का जो कमिशन है बच्चे जो कमिशन कहता है आपका वो कमिशन कहता है कि आपका suppose that 50,000 का amount है 50,000 रुपे का amount है 50,000 का commission बचे 50,000 का ठीक है ना सर हाँ सर आगे बताओ तो manager का commission कितना हो गहाँ आगे का amount फिर कहता है आगे में आगे कहता है मैं क्या लिखू और क्या लिखू है मैं काम करता हूं मैं लिखोंगा यहां पे जी आपका अब partnership deed है कि जो partnership deed है इनका agreement जो इनके बीच में हुआ है उस agreement में आखिर क्या क्या बात है की गई है कहता कि देखो जी partnership deed के मुताबिक interest मिलेगा interest on capital और वो interest on capital जो होगा मानलो यहां पे कहता जी 5% आपका होगा ठीक है ना फिर कहता है कि मानलो यहां पे हमें क्या करना जी salary हमें देनी है और salary कहता है कि राजा को भी देनी है और राम को भी देनी है मैं तो बड़ा tough question बनाऊंगा चाहे कुछ भी हो जाए कहता है कि 60,000 salary इनको देना है और 40,000 salary हमें क्या करना इनको देना है राजा और राम को आपका ठीक है ना और फिर कहता है कि जो profit ratio होगा profit ratio जो होगा वो ratio कहता है कि मानलो 1 is to 1 के ratio में होगा equally आपका बोलता है कि prepare prepare आपका profit and loss appropriation account बोलता है बताओ आप profit loss appropriation account कैसे बनाऊंगे बोलता है बताओ profit का आप यहां पर अकाउंट कैसे बनाऊंगे कैसे distribution आपका होगा आप इसकी पहले copy कर लो capital बता रहा जी profit आपको बता रहा आपका राम की salary को manage करने के बाद लेकिन commission को कहता है कि पहले आपका commission बता रहा माँट कुछ इस तरीकी का आपका लिख लिख लिए आप लोगों ने सरहां जी question लिख लिए आपने तो आज मैं ready करता हूं यहां पर solution प्रॉफिट कितना बता रहा जी 6 लाग का मांट है मैंने यहां ready कर रहा हूं तो आपने बनाया मेरे साथ profit and loss and loss appropriation account आपका आप बना रहें मेरे साथ profit and loss appropriation account यह रहा आपका profit and loss appropriation account लो मैंने रख दिया आपके सामने आपका appropriation account मरे बचे मुझे पहले उस profit को यहां पर पता करना है जिस profit को मुझे पार्टनर्स के बिच में डिवाइड करना है यह एप्रोप्रेशन है मुझे उस प्रुफिट को जानना ही पढ़ेगा जिसको में प्रुफिट को बिच में डिवाइड करना है मुझे बताओ क्या वो प्रोफिट 6 लाख रुपे का माउंट है नहीं सर नहीं 6 लाख अमाउंट नहीं है क्योंकि छे लाख में कहता है कि अभी तक employee का क्जो Commissioner मैनस ही नहीं हुआ है वो कहता है कि employee का जो कमिशन उसको अपने मैनस ही नहीं किया है अच्छा तो employee तो हमारा जी एक इसका Commission तो expense माना जाएगा कहता है कि वो मैनस नहीं हुआ है लेकिन आपने राम की सेली मैनस कर दिये राम जो partner है partner की सेली अपने मैनस कर दिये तो मुझे मुझे पहले क्या करना होगा इस profit को जानना होगा आप एक काम करना आप यहां पर आठ से नौ लाइन दस लाइन जगा छोड़ दो दस लाइन जगा कम से कम आपका जितना जगा आपने पिछले कोशन में यूज किया था और फिर मेरे साथ बनाई यह वरकी नोट्स आपका नंबर वन मैं लिख रहा हूँ computation of computation of net profit transfer to transfer to आपका profit and loss appropriation account जिस profit को आपको appropriation में transfer करना है क्या मैं नहीं जिस profit को आपने distribute करना है उस profit को अम क्या करेंगे जी पता करेंगे तो देखो एक तो पहले आपको कहता है कि यह जो net profit आपको दिया हुआ है ये कहता है कि आफ्टर क्या मैनस हो चुका जी राम की सेलरी कहता है कि राम की सेलरी इसमें से मैनस हो चुकी है बट लेकिन कहता है कि बिफोर बिफोर नहीं मैनस हो अभी तब क्या जी मैनेजर यानि कि इंप्लॉई का कमिशन manager जो commission आपका है वो कहता है कि अभी इसमें minus नहीं हुआ है तो मैंने बचे ये amount कितना बता रहा है जी sir 6 lakh amount लिख दिया हमने यहाँ पे 6 lakh amount बात समझ मारी है sir हाँ जी 6 lakh amount हमारे पास है अब दोगो 6 lakh रुप में हमें क्या करना है एक तो पहले एक काम करो अगर कोई आपको expense दिख रहा है जिस expense को अभी तक आपने minus नहीं किया तो पहले उस expense को minus करो sir हाँ दिखा तो हमें manager commission कहता कि before before का मतलब क्या अभी तक इसको minus नहीं किया गया है तो minus करो क्योंकि commission तो जाता है profit loss account में और हमें वो amount निकालना जो हमें profit loss preparation में दिखाना है तो अपने काम करो इसने से क्या करो minus कर दो आप यहां ko managers my managers commission आपको है अभी आपने क्या करो जी managers commission को आप यहां minus करो चलब बताओ कमिशन कितना है यह देखो आप यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यहां अच्छे यह 50 ज़र का माउंट है ठीक असर दिख गया आप इतना क्यों चिला रहे हो अच्छा-च्छा माफ करो मुझे लगा कि आप शायद कहीं और ध्यान भटका दिए इ इसके बाद कहता है कि आप ने इस प्रॉफिट में राम की सेलरी मैंटर कर दी राम मेरे बचे पार्टनर है पार्टनर को जो भी कुछ देना है उसको यहां पर दिखाना है in Mac अगर मैनस हो चुका है पार्टनर का कुछ भी टो आप यहां पे एड़ है करो राम की जो सेल्री है आप यहां पर क्या करो एड़ करो जला बताओ राम की सेल्री कितनी है राम की सेल्री सिक्सी थाउस एक बताओ क्या सुरी सिक्सी ने कितना जी फॉर्टी थाउस आप बताओ क्या मैं यहां पर राजा की भी सेल्री को एड़ कर दू नहीं सर नहीं यह नहीं कह रहा है कि राजा की सेल्ली यहां पर मैनस हुए मतलब राजा की सेल्ली मैनस नहीं हुए राजा की अभी मैनस नहीं हुए किस की मैनस हुए जी राम की तो राम कम ने क्या क्या एड कर दिया अब निकल के आ गया वो profit जो total है जो profit law से proportion account में जाएगा और वो कितना निकल के आ गया तो सर वो आ गया पांच लाख नब्य हजार और अपका 590 का माऊट यह आ गया 590 का माऊट पांच नब्य यह लिख दिए आपने यह लोग पांच नब्य थीए बच्शे ना सवाजी पांचर नब्य क अटो बात Sindic अब हम क्या करेंगे जी ये 590 को यहां लिखेंगे जो हमें partners के बीच में divide करना है अब agreement के मुताबिक distribute करो agreement है कि partners को हमें interest देना है on capital हमें interest देना है on capital आपका आप चेकरो interest राजा को मिलेगा राजा का interest आप क्या करेंगे राजा के capital में जाके add कर देंगे और जो राम को interest मिलेगा वो राम के capital में जाके यहां पर क्या हो जाएगा एड हो जाएगा बात समझे मारी सरहां जी तो देखो ना 5% बता रहा है जिला बताओ पांच लाग का 5% कितना होता है सर 25 थो गुड़ आपने बिलकुल सही बताया टोटल कितना हो गया 40,000 का माउंट 40 हो गया यही हुआ न सरहां अच्छा मुझे बता अब हमें क्या देना है सैलरी भी देना है तो लिजे जो सैलरी हमें इनको देना है वो इनके अकाउंट में एड कर देते हैं जी तो राजा को जो सैलरी हमें पे करना है राजा की capital में जाके एड हो जाएगा और जो राम को सैलरी मिलना है वो राम के capital में जाके आप यहां पर क्या करेंगे एड करते हैं ठीक है ना तो देखो जड़ा राजा का 60 राम का 40 आपने 60 यहां लिखा और यहां लिखा 40,000 का माउंट जड़ा बताओ टोटल कितना हो गया सर एक लाग का माउ है चलो कोई बात नहीं सर अकाउंस तो जानते हो अकाउंसी पुरा दो अकाउंसी तो पढ़ना मुझे आपसे तो ठीक है ठीक है बच्चे अब मैं इसको मिटाओंगा है आप कहो तो मैं इसको मिटाओं मेरे पास जगह की कमी है आप मेरे मजबूरी समझो मुझे आगे मिटा दिया कि लो मैंने इसको मिटा दिया और अब मैं मिटाने के बाद आप करूंगा जी यहां पे आगे की बाते बोलना है आपने कि जो सब्सक्राइट बच गया राम की कैपिल काउन में जला बताओ कितना बच गया सिर्फ पांच लाख नम्बे जर का प्रोफिट था जो पार्टनर्स में डिवाइड को ना था एक चालिस का डिस्पुशन तो हम कर चुके हैं तो सिर्फ फोर फिप्टी का माउंट बज गया साड़े चार लाख रुपे अब ये साड़े चार लाख रुपे का रेशियो क्या बता रहा एक्वली है तो बचे टू लैक टू लैक टूंटी फाइब थाउजन यहां चला गया और टू लैक टूंटी फाइब थाउजन आपको यहां चला गया और काम हमारा खतम हो गया बात खतम हो गया कुछ बात समझ में आ रही है तो ठीक है बच्चे आज मैंने क्या क्या आपको बहुत स्ट्रोंग कर दिया आज हमने आपको स्ट्रोंग कर दिया आप यहां तो करता हूँ हो गया कोपी आपका बचये कोपी हो गया सए हाझ यहां तक हमने कोपी कर लिया ने Dot einem को बहुत कोशिश किया स्ट्रोंग करने का और रज़ जो पूप यह फिल हो जाएगा आपको अग्ली क्लास नहीं अगली class में जो question आएगा almost वो question आपको आता है almost आता है बस थोड़ा सा practice की कमी होगी practice मैं ही कराऊँगा जब मैं आपको बोलूँगा कि ये घर से question करना तभी question घर से करना है अगर मैंने आपको नहीं बोला तो फिर आपको नहीं करना फिर आपको क्या करना कि जो मैं आज पढ कि मैं जाओंगा उसी class का आपको अगली class में revision करके आता है बस इतना काम करो मैं आपको विश्वास दिलाओंगा कि आपको क्या होगा सब कुछ समझ में आएगा सब कुछ समझ में आएगा और एक बार नहीं सबसे बड़ा फैदा क्या है जब भी revision करना होगा वीडियो को आ आज तो हमारे पास partnership रीट था हम लोगों ने agreement किया है बच्चे कि यह profit हमें कैसे distribute करना है लेकिन अगर मालो हमारे बीच में agreement ना रहे अगर हमने बीना agreement के काम करना शुरू किया और बात में अगर मालो हमारे बीच में जगड़े हो गए और उस जगड़े के case में profit को कैसे distribute करें इस बात को लेकिया गए हमारे बीच में जगड़ा हो तो उस case में partnership act 1932 क्या बोलता है हम सिखेंगे आपके साथ अगली class में आपक अगली class में मिलूंगा इसके आगे continue करने के लिए तब तक आप सबको बाइबाए data next time मिलते बचे all the best मस्ती कीजिए लेकि अगली class में proper तरीके साह पढ़ने के लिए चलिए बाइबाए हुआ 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 है